कॉमेडी ग्रुप AIB की मुसीबत एक बार फिर बढ़ गई है। AIB ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हमशक्ल की एक फोटो ट्वीट कर उनका मजाक बनाया था। ट्विटर बाजों ने जब ट्वीट डाले जाने पर AIB की आलोचना करनी शुरू की तब कॉमेडी ग्रुप ने तत्काल इस पोस्ट को डिलीट कर दिया था। हालांकि इसके बाद मामले में मुंबई पुलिस की साइबर सेल ने ग्रुप के एक कॉमेडियन तन्मय भट्ट के खिलाफ FIR दर्ज कर लिया है। गौरतलब है कि ट्विटर बाजों द्वारा खिंचाई और आलोचना के बाद कॉमेडी ग्रुप ने हालांकि ट्वीट डिलीट कर दिया था, लेकिन इसका उस पर कोई असर नहीं पड़ा था। ग्रुप के कॉमेडियन तन्मय भट्ट ने ट्वीट किया था, हम जोक्स बनाते रहेंगे और ज़रूरत पड़ने पर इसे डिलीट भी करेंगे, फिर भी जोक्स बनाना बंद नहीं करेंगे, ज़रूरत पड़े तो माफी भी मांगेंगे। हमारे बारे में कोई क्या सोचता है इससे हमें फर्क नहीं पड़ता। गौरतलब है कि कॉमेडी ग्रुप AIB पहले भी विवादों में रह चुका है। दो साल पहले इस पर अश्लीलता फैलाने का आरोप लग चुका है। AIB द्वारा ट्विटर पर पोस्ट किए गए फोटो में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरह दिखने वाला एक शख्स एक स्टेशन पर खड़े होकर मोबाइल चेक करते हुए दिख रहा है। AIB की हरकत जैसे ही सोशल मीडिया पर वायरल हुई, लोगों ने इसकी खिंचाई शुरू कर दी। इसके बाद कॉमेडी ग्रुप ने तत्काल पोस्ट डिलीट कर दी। हालांकि तब तक मुंबई पुलिस की नज़र में भी यह ट्वीट आ गई थी और उसने इसे साइबर सेल को फॉरवर्ड कर दिया। पुलिस ने कहा कि जांच की जा रही है।